नमस्कार, टुड़े हिमाचुल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ भावनर रनाट और चली देखते हैं श्राम की बड़ी खबरों को फटा फटा हिमाचुल में वन मित्र भरती के लिए फरवरी से शुरू होंगे फिजिकल सियम सुखुने की घोशना, कॉंस्टेबल के बाया सुचबिस पदों को भनने का भी हुआ एलान मख्य मंत्री सुखुने कहा कि वन विभाग में वन मित्र भरती प्रक्रिया चल रही है फरवरी के पहले सब्ता से शारीरिक परिक्षन शुरू हो जाएगा उन्हें पिलिस विभागों में कॉंस्टेबल के बाद 26 पद भरनी के प्रक्रिया में तेज़ी लानी का नरदेश दिया मुख्य मंत्री ने शम्रस्तित सच्चिवाली में प्रश्रासनिक सच्चिवों के वैचे के दक्ष्टा करती हुए प्रतेक महा के अंतिम दो दिन राज्जस वर लोक अदलत आईजुत करनी का नरदेश दिया मुख्य मंत्री ने कहा कि सरकाल लोगों को उनके घरद्वार के समेप विशेशग्य स्वास्ति सिवाय देने के लिए प्रतीबात है अभी तक 25 विदान स्वाक शेत्रों में आदश स्वास्ति संसान सापित किये जा चुके हैं इनमें छेशे विशेशग्य जिकिस सक्तेनात किये गए हैं मौसम खिमार प्लाम के पेड़ो पर दो महीने पहली ही आगये फूल ग्लोबल वामिंग से बागवान और विशेशग्य भी हैरत में हिमाशर प्रदेश के जिला मंडी में इस बाद दो महीने पहले ही प्लम के पेड़ो पर फूल आना शुरू हो गए है ग्लोबल वामिंग और तापमान बढ़ना इसकी वज़ा बताई जा रही है मंडी के सिराच उखाट की लेहताच पंचायत के गुनास गाउं में प्लम के बागीचों में फ्लावरिंग शुरू हो गई है आम तोर पर मार्च के अंत में प्लम खुमानी और अने गुठलीदार फलो के पेड़ो में फ्लावरिंग होती है इस साल सर्दियों में बाईश और बत्पबारी ना होना पेड़ो में फ्लावरिंग का कारण माना जा रहा है रहताच पंचायत के गुनास गाउं के बागवान को दीब कुमार और अने बागवानों के प्लम के बागीचों में फूल आ गए है दो माह पहले ही गुट्लीदार फ्लो के बागीचों में फ्लावरिंग होने से बागवानी समंदित विग्यारिक भी हैरत में है हिडिम्बा मंदिर के समीप अस्थाई दुकानों में भड़की आग 15 खोखे जले हिमाचर प्रदेश के कुलो जिले के मनाली में सित हिडिम्बा मंदिर के समीप बनियस्थाई दुकानों में आग लग गई आग से लगभग 15 खोखे जलकर राख हो गई है जानकारी के अनुसार आग लगने के कारणों का पता नहीं चल पाए है आग मध्य रात्री लगभग दो बज़े भड़की पलिस ने मामला दर्च कर जाट शुरू कर दी है लेटिंग फार अफसर सूरज भार द्वाश ने बताया कि आग की घटना में करीब 4 लग का नुकसान हुआ है खिसानों को जल्द मिलने वाली है सूखे से रहात बारिश का लड़ जारी आने वाले दिनों में ऐसा रहेगा मौसम का हाल हिमाचो परदेश इस दुरान धुन और कोहरी के चपेच में है लेकिन परदेश सूखे की चपेच में है इस समन्द में कहा गया है कि प्रदेश में सूके से इस सप्तह रहात मिल सकते हैं इसे सप्तह से दो पच्छमी विक्षोब सक्रिये होगा मौसम इज्यानियों में जोता रहे हैं कि इस बार रहात मिलेगी पहला पच्छमी विक्षोब 25 जन्वरी को सक्रिये होगा इसके बाद 27 वर 28 जनवरी को फिर से पश्मी विक्षोब सक्रिये होगा इन सर्दों में अब तक सक्रिये हुए पश्मी विक्षोब बहुत कम प्रभावी रही है मंगलबार को मैदानिक शेत्र में अधिक्तम तापमान में 2-5 जगरे सेल्सिस की बृती तच की गई है जबकि शिमला किनो लाखोस पिती वच्चमा में अधिक्तम तापमान में 2-4 डिगरे की गिरावर तच की गई है मौसम विभाग ने शीत लहर का प्रभाव अधिक होने की आश्वंग का जटाई है हिमाचन में पिष्टे तीन महा से बारिश ना होने का असर पेजल योशना उपर पड़ रहा है प्रदेश भर में 15-25 फेजी तक पान की स्कीमें परभावित हुई है इन योशनाओं के पानी में 50 फेजी तक की गिराव अटाई है सबसे जाता दिकत शिमला, कुलू, कांगरा सिर्मार और अने जलों में हो रही है आने वाले दिनों में मौसम रहा दे सकता है बता दे के बाईश बर्फबाई ना होने से प्रदेश के सबसे बड़ी बिज्री परियोशना, नातपाज जाकरी समेथ अने बिज्री प्रजेक्टों में भी विधत उत्पादन पर भावित हुआ है हिमाच्र परदेश टक्निकल युनिवर्स्टी ने शुरू किये डूल प्रोग्राम एक साथ कर पाएंगे ये कोर्स हिमाच्र परदेश टक्निके विश्वदाले के अकादमिक पैश्र ने अपने चात्रों के लिए राश्ट्रे शिक्षानीती 2020 के तहत दोरे डिग्री काईक्रम शुरू करने के पस्ताफ को मंजूरी देती है यानि की अब स्टूडट एक साथ दो कोर्स कर सकते है इस बात की जानकारी युनिवर्स्टी के एक प्रवक्ता ने दी बता दी किस बात का फैसला विश्वदाले की कुलपती प्रफेसर शशी कुमा धिमान के धक्षता में लिया गया इसके लिए विश्वदाले की अकादमिक पैश्रत की 33 बैट्चक की गई थी हमाचल देष का पहला हरित राज्य बनने की और अगरब सर गीन एनर्जी वई वहनों को दी जा रही प्रात्मिक्ता हमाचल का परिभन विभाक देश का पहला सरकारी विभाक है जो अप्योग कर रहा है अब तो प्रदेश सरकान ए टेक्सी ए बस वा एचरा को खईदने के लिए पिच्वास पतीशत के अनुदान का प्रावधान क्या है ये कादम हिमाचल को देश का हरित राज्य बनाने के दिश्रामें अग्रसर हो रही है प्रदेश की आर्थकी में सबसे बड़ा योगदान अबकारी एवं कराधान से आने वाली आई यानी राज्यस्व जो 3500 क्रोड का योगदान है जबकि इसके बाद उच्चाक्षेत दूसरी नंबर पर है जिससे करीब 1800 क्रोड के राज्यस्व का योगदान है हिमाचल से उद्योगो का प्लान रोखनी को 6 फेस्दी बिजली शुल्क घटाने के तयारी हिमाचल से उद्योगो का प्लान रोखनी के लिए सरकार बिजली शुल्क में 6 फेस्दी तक कटोती कर सकती है सितंबर में अदोगों के लिए बिचली शुल्क 11 से बढ़ा कर 19 पेस्दी कर दिया गया था इसे कम कर तेरा पेस्दी करने का प्रस्ताब है वज़ा ये है कि जमो कश्मीर, पंजा, भारियाना और उतरपर देश में हिमाचल के मकाबले दोगों को अधिक रियायते दी जा रही है विशेश तोर पर विद्ध ड्यूटी और जिस्टी रिटर्न को लेकर बाहरी राज्ये और दोगों का करशित हो रही है सरकार का माना है कि बिचली शुक में कटोटी से उत्यूग पती बाहरी राज्यों का रुख नहीं करेंगे